कल बाद नमाज जुमा दस तारिक को ठीक दो बजे मुस्लिम चौक पर एक प्रोटश रखा गया है जो की रजा एकेडमी की जानिच से रखा गया है जो बीजेपी की स्पोक परसन नुपूर शर्मा और बीजेपी के लीडर नविन जिंदाल और बीजेपी के लीडर तलिंगा कि राजा सिंग इन तीनों के खिलाफ प्रोटश रखा गया है मैं तमाम गुलबर्गा के नौजवानों से खुजारिश करता हूं कि बाद नमाज जुमा पूरे तादाद में लोग मुस्लिम चौक पर आकर इस प्रोटश को कामियाब करें और अपने गुस्ते और अपने न जब हिंदुस्तान के बाहर के मुल्क जब इसके खिलाफ नाराज़गी जाहिर करते हैं तो उनको सेस्पेंट करने का काम किया जाता है उन्हें सेस्पेंट के साथ साथ उनके ओपर क्रिमिनल केस दाल करोने जब तक जेल नहीं बेजा जाएगा इस तरीके के फिरकपरस्ते लोगों को सबक नहीं सिखाय जाएगा हिंदुस्तान तरख्की करने वाला नई हिंदुस्तान में ये लोग तंग्य करने की नियस से डिवाइड रूल करकर पॉलिसी करकर पावर में आने की नियस से ये लोग इस तरीके के स्टेटमेंट देते वह नजार आता है वो भी के ओपर खाजा गरीब नवास के ओपर भी इस तरीके के अलफास कहते हुए राजा सिंग नजर आता है तो इन तमाम लोगों के खिलाफ एक बहुत बड़ा इतिजाज बहुत बड़ा प्रोटेस्ट मुस्लिम चौक पर रखा गया है मैं फिर एक बार तमाम लोगों से नवार को बन करकर इस प्रोटेस्ट में ज्यादा ज्यादात में आकर आपकी जो मुपत है आप सल्लाओ लोगों से मुपत दिखाईए मनसब्बनेबियन फखतुलुगों मनसब्बनेबियन फखतुलुगों कल बाद नमाद जुमा दो बजे मुस्लिम चौक पर रदा एकडेमी की जानिब से एक प्रोटेस्ट रखा गया है जो के राजा सिंग के खिलाब राजा सिंग ने जो सरकार खाजा गरीब नमाज रहमत ल्लाओ ले की शान में जो गुस्ताखी की है और नुपुर शर्मा जो गुस्ताखी की है उन दोनों के खिलाब एक मुस्लिम चौक पर प्रोटेस्ट रखा गया है मैं सभी आशिखानी मुस्तफा से यह दरखास करता हूं कि आप सभी लोग मुस्लिम चौक पर जमा हो और अपने गुस्ते का इसहार गया है